Hello student, very warm welcome in PRACHI FOUNDATION online classes and student आज हम बात कर रहे हुए हैं combustion के बारे में और ये हमारा चैप्टर नंबर सेवन है और हमारा ये जो है वो लेक्चर नंबर टू है। ठीक है बच्चों, आज हम इसमें कौन-कौन से टॉपिक कवर करने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं types of combustion, fire control and what happens when there is incomplete combustion. इसके बारे में बच्चों हम डिटेल में पढ़ेंगे और एक लास्ट लेक्चर आएगा लेक्चर नंबर थ्री इसी चैप्टर का, combustion का, जो कि पूरा चैप्टर हमारा फिनिश हो जाएगा। तो अगर अभी तक आपने लेक्चर नंबर वन नहीं देखा है तो आगे बढ़ने से पहले पहले आप देख लीजिए। तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा, अभी तक हमने पिछले लेक्चर में डिफरेंट एग्जाम्पल्स पढ़े थे। ठीक है, आपने बहुत सारे एग्जाम्पल देखे, तो उन एग्जाम्पल और उन एक्टिविटी से हमने क्या समझा, तो हमने तीन चीज़ें जो है निकाली थी। ठीक है, पहली चीज़ निकाली थी कि जो सब्सटेंस है वो कैसा होना चाहिए, वो कंबस्टिबल होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? कंबस्टिबल होना चाहिए, यानी जलाने योग्य होना चाहिए। दूसरा, उसे कंटिन्यू ऑक्सीजन की सप्लाई मिलती रहनी चाहिए। अगर ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलेगी तो वो पूरी तरीके से नहीं जलेगा, ठीक है, जलना बंद हो जाएगा। और तीसरी चीज़ हमने पढ़ी थी कि उसका जो टेम्परेचर है, उसका जो टेम्परेचर है यानी कंबस्टिबल सब्सटेंस का जो टेम्परेचर है वो उसके इग्निशन पॉइंट से, इग्निशन पॉइंट से ज़्यादा होना चाहिए। ये तीन चीज़ें जो है हमने पिछले एग्जाम्पल्स और एक्टिविटीज़ से निकाली थी कि combustion के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती है। तो हम इन तीन चीज़ों के बारे में हमने उसका कंक्लूजन निकाला था। ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ combustion के बारे में। तो आज का टॉपिक शुरू करते हैं और पढ़ते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ combustion, जिसमें हमारा पहला टॉपिक है स्लो combustion. ठीक है बच्चों, तो जब कोई कंबस्टिबल, कंबस्टिबल मटेरियल, जब कोई कंबस्टिबल मटेरियल बहुत धीरे-धीरे बर्न होता है यानी जलता है, तो ऐसे combustion को स्लो combustion कहा जाता है। आमतौर पर स्लो combustion तब होता है जब कंबस्टिबल मटेरियल को सफिशिएंट अमाउंट में एयर या फिर ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिलती है। इस दौरान combustion कंप्लीट नहीं होता है। जैसे आपने गाँव में देखा होगा कि लोग उपलों में, यानी जो, अ, उसको बोलते हैं काउडंग केक्स है ना, उसमें खाना पकाते हैं, या वुड हो गया या ये, अ, कैंडल बर्निंग हो गया, तो ये एक स्लो combustion है, यानी धीरे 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 ये बर्न होता है। समझे बच्चों? चलिए अब हम आपको बताते हैं कि PRACHI FOUNDATION ने पेन ड्राइव क्लासेस भी अवेलेबल स्टूडेंट्स को करवानी शुरू कर दी है। आप भारत के किसी भी हिस्से में हो, आपको इजीली ये मिल जाएगी। यहाँ पर अभी पेन ड्राइव जो है वो क्लास एट्थ के डीएवी स्टूडेंट्स के लिए तैयार है, जिसमें science, math, social science and English के पेन ड्राइव की क्लासेस आपको अवेलेबल है, जिसमें आपको कंप्लीट चैप्टर की एक्सप्लेनेशन तो मिलेगी, वो भी बहुत इजी लैंग्वेज में, जिसमें हर बच्चा उसको आसानी से समझ सकता है। उसके अलावा आपके जो चैप्टर की बैक एक्सरसाइज है उसके सॉल्यूशन आपको मिलेंगे। उसके अलावा इनसाइड से चैप्टर के आपके क्वेश्चन है, ताकि आपको कॉन्सेप्ट कितना समझ में आया है ये चेक करने के लिए। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस वर्कशीट मिलेगी हर एक चैप्टर की सेपरेट, तो जिसमें आपका वो जो चैप्टर है ना बहुत अच्छे से क्लियर होगा। आपको क्वेश्चन आंसर जो है वो रटने की ज़रूरत नहीं होगी। आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया, आप उस कॉन्सेप्ट के बेस पे ही अपने आंसर जो है खुद से बना सकते हो, लिख सकते हो। ठीक है, चलिए बढ़ते आगे रैपिड combustion की तरफ। तो जब कोई कंबस्टिबल सब्सटेंस, जब कोई कंबस्टिबल सब्सटेंस जल्दी जल्दी जलने लगता है तो उसे रैपिड combustion कहते हैं। आमतौर पर जो गैसियस फ्यूल होता है, ठीक है, गैसियस फ्यूल में रैपिड combustion होता है। इसमें भी combustion के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, यानी सफिशिएंट अमाउंट में इसमें मिलना चाहिए। ठीक है, तो इसमें होने वाला जो combustion है वो कंप्लीट होता है, क्योंकि उसको ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी मिलती है, तो ये आधा अधूरा नहीं छूटता है। इसमें जो combustion होता है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्पॉन्टेनियस combustion के बारे में। जब कोई, जब कोई कंबस्टिबल मटेरियल, कंबस्टिबल सब्सटेंस या फिर मटेरियल सब्सटेंस, ठीक है, आग पकड़ लेता है, यहाँ तक कि रूम टेम्परेचर में भी, यानी अपने आप वो आग पकड़ लेता है अगर उसको ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो उस तरीके के combustion को बोलते हैं स्पॉन्टेनियस combustion। जैसे कि हमने पीछे पढ़ा था, किसके बारे में पढ़ा था हमने? वाइट फॉस्फोरस के बारे में पढ़ा था। पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? पढ़ा था, ठीक है, के बारे में पढ़ा था कि और, अ, अ, सोडियम मेटल के बारे में अभी हम पढ़ेंगे कि अगर उनको हम हवा में खुला छोड़ दे तो वो आग पकड़ लेता है। ठीक है, तो इस तरीके के combustion को बोलते हैं स्पॉन्टेनियस combustion। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सप्लोजिव combustion की। जब mixture of यानी इस मटेरियल में बाकी चीज़ें भी मिक्स की जाती हैं ऑफ कंबस्टिबल मटेरियल, ठीक है। जब मिक्सचर ऑफ कंबस्टिबल मटेरियल को एयर में कंप्लीटली बर्न किया जाता है और वो भी बहुत कम समय में, शॉर्ट टाइम, तो उसे बोलते हैं एक्सप्लोजिव combustion. इस प्रोसेस में कंबस्टिबल सब्सटेंस पूरी तरह से बर्न हो जाता है और इस तरीके की जो आग लगती है ना उस पर काबू नहीं पाया जाता है, वो बिल्कुल भी कंट्रोल के अंदर नहीं रहती, ठीक है। बर्निंग के दौरान लार्ज अमाउंट में हीट प्रोड्यूस होती है। इसके साथ ही इसमें एक साउंड की आवाज़ भी आती है, जैसे धमाके की आवाज़। जैसे अगर हम पटाखे चलाते हैं तो क्या होता है कि heat, light and sound energy release होती है। तो इस तरीके के combustion में भी ये तीनों एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस होती है। और इसमें एक चीज़ है साउंड, यानी एक इसमें रिएक्शन, जब ये कंप्लीट रिएक्शन होता है तो इसमें एक आवाज़ आती है, जैसे धमाके की आवाज़ आती है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम जाते हैं फायर कंट्रोल के में। तो अभी तक हम सीख चुके हैं और हमने क्या सीखा कि combustion के लिए कंबस्टिबल मटेरियल होना चाहिए। फिर हमने देखा था कि combustion के लिए ऑक्सीजन होना चाहिए, कि प्रॉपर मतलब सप्लाई होनी चाहिए। फिर हमने देखा कि कंबस्टिबल मटेरियल का जो टेम्परेचर होता है वो उसके इग्निशन टेम्परेचर से ज़्यादा होना चाहिए। तो अगर इन तीन कंडीशन में जो हम स्टार्टिंग में रिवाइज कर चुके हैं, तो अगर इन तीन कंडीशन में एक कंडीशन भी अगर नहीं पॉसिबल हो पाती है कि दो हो रही है, ठीक है, दो कंडीशन हो रही है लेकिन थर्ड वाली नहीं हो रही है, तो भी वहाँ पर combustion नहीं होता है। तो इसी प्रिंसिपल के ऊपर ये जो फायर फाइटिंग होती है, यानी आग पर काबू पाने वाली जो एजेंसीज होती है, इसी प्रिंसिपल पर वो काम पाती है, काबू पाती है, ठीक है, या काम करती है। तो किसी भी तरह की आग जिसमें कोई कंबस्टिबल मटेरियल फायर कैच करता है, तो हमें ऐसी सावधानियाँ रखनी चाहिए उस समय कि जो कंबस्टिबल मटेरियल है वो हीट ना हो, वो हीट ना हो यानी गर्म ना हो, और क्योंकि अगर वो गर्म होगा तो वो अपने इग्निशन पॉइंट पे पहुँच जाएगा, और जब वो अपने इग्निशन पॉइंट पे पहुँचेगा तो क्या हो जाएगा, बहुत बुरी तरीके से आग लग जाएगी, ठीक है। आ, कई जगह जैसे बच्चों पेट्रोल पंप हो गया, ठीक है, पेट्रोल पंप, वहाँ पर हाईली कंबस्टिबल मटेरियल होते हैं और वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर पेट्रोल होता है, डीजल होता है, ठीक है, ये सब चीज़ें वहाँ पर होती है चूँकि हाईली कंबस्टिबल मटेरियल होता है। तो वहाँ पर किसी भी तरीके का बर्निंग मटेरियल ले जाने की परमिशन नहीं होती है, क्योंकि जो बर्निंग मटेरियल जैसे फॉर एग्जांपल मैचस्टिक, या कई लोग क्या करते हैं स्मोकिंग करते करते चले जाते हैं, तो उनको वो स्मोकिंग वैसे भी पब्लिक प्लेस में अलाउड नहीं है और वैसे भी वहाँ पर नहीं ले जाया जा सकता। तो वो जो बर्निंग मैचस्टिक है वो भी पेट्रोल के जो वेपर है उसमें आसानी से आग पकड़ लेती है, तो जिस कारण आसपास जितने भी पेट्रोल में, पेट्रोल को जिन भी जगहों में स्टोर किया जा सकता है तो धीरे-धीरे आग वहाँ तक पहुँच सकती है और इस एरिया में बहुत सारा पेट्रोल जमा होता है जो कि एक बहुत बड़े धमाके का रूप ले सकता है। इसी तरह की जो सावधानियाँ हैं बच्चों, एलपीजी जहाँ पर हमारे सिलेंडर रखे जाते हैं गोडाउन में, ठीक है, उन जगहों पर रखी जाती है। ऐसी ही सावधानियाँ जहाँ पर क्रैकर्स बनते हैं, पटाखे बनते हैं, वहाँ रखी जाती हैं। ऐसी ही सावधानियाँ बच्चों घरों में जब हम पूजा करते हुए दिया जलाते हैं या कई बार अचानक लाइट चली जाती है तो हम कैंडल जला देते हैं, तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आसपास कोई क्लोथ्स ना हो, यानी पर्दे, पर्दे के पास ना जलाए या लकड़ी का कोई ऐसा सामान ना हो या बुक्स वगैरह ना हो जो कि आसानी से आग पकड़ ले, और जब ऐसी जगहों में आग लग जाती है तो उनको आसानी से फिर बुझाने में थोड़ा दिक्कत होती है, तब तक बहुत सारा नुकसान जो है वो हो चुका होता है, ठीक है। यहाँ पर अगर इस तरीके का अगर एक चीज़ यहाँ पर और भी बताऊँ मैं कि अगर कभी आग इस तरीके से लग भी जाए तो क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले तो हमें कटिंग, कटिंग ऑफ, यहाँ से इसको हटा देते हैं, cutting off the supply of air, क्योंकि अगर ऑक्सीजन की सप्लाई ही नहीं रहेगी तो आगे तो जो कंबस्टिबल सब्सटेंस का टेम्परेचर होगा वो उसके इग्निशन टेम्परेचर को कम कर देगा और आग जो है धीरे-धीरे अपने आप बुझ जाएगी। कई बार हमने देखा है बच्चों कि कोई पर्सन जो है वो आग की चपेट में आ जाता है तो उसके ऊपर तुरंत हमें थिक ब्लैंकेट जो है उड़ा देना चाहिए बजाय उसके ऊपर पानी फेंकने के, ठीक है। तो ब्लैंकेट, थिक ब्लैंकेट अगर हम उसके ऊपर उड़ा देते हैं तो वहाँ पर ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो कट हो जाती है और वो ज़्यादा आग की चपेट में वो पर्सन जो है वो नहीं आता है, ठीक है बच्चों। चले आगे। तो कई बार देखा है बच्चों की जो लिक्विड फ्यूल होते हैं, ठीक है, लिक्विड फ्यूल जैसे कि कैरोसिन, ठीक है, जैसे कि पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, इनकी वजह से आग लग जाती है तो उन जगहों में क्या होता है सॉइल या फिर सैंड डाल के, ठीक है, आग बुझाई जा सकती है। कई आग, कई बार बहुत ज़्यादा तेज़ आग लगी हो कहीं जंगल में जैसे, तो वहाँ पर आग को जो है फॉरेस्ट फायर को पानी से बुझाया जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आग बच्चों इलेक्ट्रिक शॉक में, जैसे यहाँ दिख रहा है आपको इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट के कारण लगी है, तो वहाँ पर वाटर जो है वो यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करना कई बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है, करंट के कारण उस पर्सन की जान भी जा सकती है। तो अगर आग जो है, फायर जो है वो ऑयल या फिर गैस में लगती है तो उसको कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से भी बुझाया जाता है, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड को फायर एक्सटिंग्विशर भी कहा जाता है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि what happen when there is incomplete combustion. तो इसका पहला रीज़न ये है कि भाई क्या कारण है, अगर इनकम्प्लीट Combustion:SCIENCE होगा तो क्या होगा। तो पहला चीज़ तो यही होगा कि इनकम्प्लीट Combustion:SCIENCE के दौरान ये जो अनबर्न्ड, ठीक है, कार्बन यानी एक black powdery form, black powdery substance, ये हमारे एटमॉस्फेयर में जाता है और ये ना सिर्फ उस फ्यूल की बर्बादी है, ठीक है, बल्कि ये हमारे इन्वायरमेंट को भी जो है वो पॉल्यूट करता है। तो पहला तो यही कारण है कि अगर Combustion:SCIENCE पूरा नहीं होता है तो पहला तो डिसएडवांटेज यही है। दूसरा ये है कि इस दौरान जो है कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है, जो कि बहुत ही डेंजरस या जहरीली गैस है। ये हमारे रेस्पिरेटरी से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है वो क्रिएट करती है और कई बार ये जो गैस है वो जानलेवा भी हो जाती है। तो ये था बच्चों हमारा लेक्चर नंबर टू, और अब हमें, हम मिलेंगे लेक्चर नंबर थ्री में। तब तक आपको क्या करना है, फटाफट रिवाइज करिए और अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में डाउट पूछिए।